हेलो एवरीवन, आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे Einstein photoelectric equation. Unit seventh के सेकेंड लेक्चर के अंदर हमने स्टडी किया था इलेक्ट्रॉन एमिशन की टाइप्स। आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि जो Einstein साइंटिस्ट है उसने photoelectric इक्वेशन दी थी, और ये जो इक्वेशन है वो किस लिए दी थी, इसका मेन पर्पज था कि जो मेटल के अंदर से इलेक्ट्रॉन का हम एमिशन करते हैं तो ये जो इलेक्ट्रॉन का एमिशन होगा वो किस बेसिस पे होगा, मीन्स कितनी एनर्जी उसने बाहर निकलने में कंज्यूम की और कितनी एनर्जी को लेकर फिर वो मूव कर गया। तो इन सब की डिटेल, डिटेल से एक्सप्लेन करने के लिए जो Einstein है उसने अपनी एक इक्वेशन दी, और इस इक्वेशन को उसने कैसे दिया, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी की हेल्प से। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी, इसने प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी की हेल्प ली। अब प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी क्या होती है, तो मैक्स प्लैंक्स की जो क्वांटम थ्योरी है उसके अकॉर्डिंग क्या है कि जो लाइट रेडिएशंस होती है consist of tiny packet of energy. Means जैसे हमने ये सन लिया, सन से जो रेडिएशन आ रही है वो टीनी पैकेट की फॉर्म में है, पैकेट ऑफ एनर्जी, इस तरह से ये रेडिएशंस निकल रही है। ये जो हम सर्कल दिखा रहे इनका मतलब है tiny small packet of energy, energy के पैकेट। और इनमें से जो हमने ये स्मॉल वाला ड्रॉ किया इसका मतलब होता है क्वांटा। ये क्या है, स्मॉल पैकेट ऑफ एनर्जी, जिसको हमने नाम दे दिया क्वांटा, या फिर इसका दूसरा नाम होगा फोटोन। फोटोन तो अगर कोई हमसे पूछता फोटोन क्या होता है, तो क्या होगा, photon is packet of energy. Photon क्या होता है, पैकेट ऑफ एनर्जी होती है। और इस, ये इसकी जो एनर्जी है वो किसके इक्वल होती है, एक फोटोन की, या फिर एक क्वांटा की एनर्जी किसके इक्वल होगी, एच न्यू। यहाँ पे एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट, और न्यू क्या है यहाँ पर, frequency ऑफ लाइट। जो भी रेडिएशन हमने यहाँ पे ली है उस रेडिएशंस की न्यू क्या है यहाँ पर, frequency है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसने जो Einstein ने कैसे एक्सप्लेन किया क्वांटम थ्योरी का यूज करके इलेक्ट्रॉन एमिशन को। तो यहाँ पर हमने एक मेटल ली, तो यहाँ पर हमने मेटल ले ली और जिसके अंदर क्या होंगे, बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। इस मेटल में क्या है, बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। अब इसमें क्या हो रहा है, यहाँ से हमने रेडिएशन इसके ऊपर फॉल करवाई, जो मेटल हमने ली है मेटल पर हमने एक रेडिएशन फॉल करवाई। मान लेते हैं कि उसकी एनर्जी कितनी है, ई है। ई क्या हो गई, एनर्जी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशंस। अब यहाँ से अगर हम इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना चाहते हैं, अब हमें पता है इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी, और उस मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, उसका वर्क फंक्शन बोलते हैं। तो इसका मतलब जैसे ही रेडिएशन इसके ऊपर फॉल होगी तो यहाँ से उसको कुछ एनर्जी यहाँ पर देनी पड़ेगी वर्क फंक्शन को ओवरकम करने में, और बाकी की एनर्जी लेकर ये जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ से मूव कर गया। तो बाकी की एनर्जी लेकर कौन भाग गया, इलेक्ट्रॉन भाग गया है। भागना मतलब उसकी काइनेटिक एनर्जी आ गई उसमें, ठीक है। तो यहाँ पे जो ई एनर्जी है ये टोटल एनर्जी है जो हमने फॉल की है, किन पार्ट्स के अंदर यूज हुई है, टोटल एनर्जी यूज हुई है। एक तो उसका वर्क फंक्शन, ये क्या है वर्क फंक्शन, इस मेटल का वर्क फंक्शन है। जैसे सीजियम लिया तो वर्क फंक्शन कितना होगा, 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और अगर ये प्लेटिनम है तो इसका वर्क फंक्शन होगा 5.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये इसका वर्क फंक्शन होगा। प्लस जो बाकी की एनर्जी बच गई इसमें से, जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर अगर ई की वैल्यू है 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और वर्क फंक्शन हो गया 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो कितनी एनर्जी बच गई, हम फॉल करवा रहे 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का इसका वर्क फंक्शन है, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी बच गई, 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो इसको क्या प्रोवाइड करती है, काइनेटिक एनर्जी। तो ये Einstein की photoelectric इक्वेशन। अब इसको हम थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं। E is equal to phi naught, kinetic energy को हम लिख सकते हैं हाफ एम वी स्क्वायर। जो एनर्जी है उसको हम क्या लिखेंगे, एच न्यू, और वर्क फंक्शन किसके इक्वल होगा, ये भी एनर्जी, वर्क फंक्शन भी क्या होता है, मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी। तो यहाँ पे हमने लगा दिया नोट, नोट का मतलब थ्रेशोल्ड frequency, ठीक है, plus half M V square. तो यहाँ पे एच न्यू, इस एच न्यू नोट को लेफ्ट साइड में लेकर जाओ तो H nu naught is equal to half M V square. H common लिया हमने, अंदर बच गया न्यू माइनस न्यू नोट, यहाँ पे आ गया हाफ एम वी स्क्वायर, या फिर इसको लगा लो काइनेटिक एनर्जी। अब ये आ गई Einstein की photoelectric इक्वेशन।
ठीक है, अब यहाँ से देखो हमें एक्सप्लेन करनी है थ्रेशोल्ड frequency. थ्रेशोल्ड frequency क्या होगी, और फिर हम इसी रिजल्ट को देखो, मेन इक्वेशन ये थी कि जो टोटल एनर्जी है किसमें डिवाइड हो गई, वो उसका वर्क फंक्शन प्लस उसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई है। फिर हमने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके ऐसे लिख दिया। अब हम इस टर्म को और मॉडिफाई करते हैं। जब हम इसको मॉडिफाई करेंगे उससे पहले हमें पता होना चाहिए frequency किसके इक्वल होती है। Frequency is equal to speed of light divide by wavelength. Frequency is equal to speed of light divide by wavelength. तो यहाँ पे पुट करो एच ब्रैकेट frequency की जगह पुट करेंगे C by lambda minus threshold frequency है तो स्पीड ऑफ लाइट तो हमेशा कांस्टेंट रहेगी। यहाँ पर हम लिख देंगे threshold wavelength is equal to kinetic energy. यहाँ से क्या चीज कॉमन निकल रही है, एच सी। तो इसकी एक और फॉर्म आ गई Einstein photoelectric इक्वेशन की, ये आ गई थर्ड फॉर्म। ठीक है, तो ये आ गई वेवलेंथ की टर्म में और ये आ गई frequency की टर्म में। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है कि थ्रेशोल्ड वेवलेंथ और थ्रेशोल्ड frequency की डेफिनेशन क्या होती है कि इसमें हम गलती कर देते हैं। जैसे हमने फर्स्ट लेक्चर में भी स्टडी किया था कि थ्रेशोल्ड frequency क्या होगी, minimum amount of frequency required. ये क्या होगी, minimum amount of frequency required, कि किसी भी मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए हमें कम से कम कितनी frequency की रिक्वायरमेंट होगी, उस कम से कम frequency को हमने क्या मान लिया, थ्रेशोल्ड frequency. तो थ्रेशोल्ड frequency की डेफिनेशन क्या हो गई, it is defined as the minimum amount of frequency required to eject the electron from metal surface. अब ये तो मिनिमम अमाउंट ऑफ frequency है, यहाँ पे फिर आता है threshold wavelength. Threshold wavelength, threshold wavelength को कैसे डिफाइन करना पड़ेगा, यहाँ पे हम लिखेंगे। अब देखो frequency मिनिमम है, अगर frequency मिनिमम है तो वेवलेंथ उसका इनवर्स है, अपोजिट है, तो वेवलेंथ क्या हो जाएगी, मैक्सिमम। तो इसको हम डिफाइन करेंगे the maximum, the maximum wavelength, the maximum wavelength required to eject the, to eject the electron from metal surface. Metal की सरफेस पर से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए जो मैक्सिमम वेवलेंथ की रिक्वायरमेंट है उसको हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। यहाँ पे मैक्सिमम वेवलेंथ आएगा और थ्रेशोल्ड frequency में मिनिमम frequency होता है। तो ये थी Einstein की photoelectric equation. अब हम देखते हैं कि law of photoelectric emission क्या होता है। Law of photoelectric emission का जो फर्स्ट लॉ है वो है फॉर ए गिवन मेटल। जैसे हमें कोई भी एक मेटल दे दी है, गिवन मेटल के लिए जो frequency of incident radiation and frequency of incident radiation हमारे पास फिक्स क्या है, एक मेटल दे दी है वो फिक्स हो गई, फिर जो frequency दी है इंसिडेंट रेडिएशन की वो भी फिक्स होगी कि जो हम रेडिएशन फॉल करवा रहे कंटिन्यूअसली हम वही रेडिएशन फॉल करवाएँगे, तो मीन्स उसकी frequency भी फिक्स हो गई। जब मेटल भी सेम है, frequency भी सेम है, तो जो नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन होंगे, फोटो इलेक्ट्रॉन का मतलब इन जो लाइट हमने यहाँ पे फॉल करवाई है उसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उसको हम क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन। तो जो फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं एक सेकंड के अंदर वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गए, intensity के। अब यहाँ पे जो ये वर्ड है intensity, intensity का मतलब क्या होता है, number of photons, number of photons, photons falling per unit area in unit time, in unit time. जैसे हमने एक एरिया ले लिया, ये वाला एरिया, हमें ये देखना कि जैसे ये वाला एरिया, इस एरिया में से एक सेकंड के अंदर कितने फोटॉन्स ट्रेवल कर रहे हैं। अगर कम फोटोन गए यहाँ से तो उसकी intensity कम है, ज्यादा फोटोन है तो ज्यादा intensity है, वो लाइट ज्यादा इंटेंस है। एक तरह से हम बोल सकते हैं ज्यादा इंटेंस का मतलब ज्यादा ब्राइट है। तो यहाँ पे जितनी ज्यादा intensity होगी उतने ही उसके अंदर क्या होंगे, फोटॉन्स ज्यादा होंगे। मतलब ब्राइट, intensity का मतलब क्या है, ब्राइटनेस, ब्राइटनेस है ना intensity का मतलब। अगर intensity ज्यादा है तो मतलब ब्राइटनेस ज्यादा, और ब्राइटनेस ज्यादा का मतलब क्या है कि उसके अंदर फोटोन्स ज्यादा है, उसके अंदर फोटोन्स ज्यादा है। अब ऊपर से अगर फोटोन ज्यादा फॉल होंगे तो जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो भी क्या होंगे, ज्यादा होंगे। जितने ज्यादा फोटोन ऊपर से फॉल होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, उतने ही ज्यादा ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। तो जो number of photon, photo electron है, जो बाहर इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, इन इलेक्ट्रॉन का नंबर किस पर डिपेंड करता है, number of photon falling on the metal surface, या फिर दूसरे वर्ड में क्या बोलेंगे, intensity ऑफ इंसिडेंट रेडिएशंस।
अब यहाँ पे इसके बगैर हम photoelectric effect को नहीं समझ सकते, तो इस टर्म को बहुत अच्छे से समझना है। intensity के बढ़ने से क्या बढ़ता है? intensity का बढ़ना मतलब ब्राइटनेस बढ़ गई, ब्राइटनेस बढ़ने का मतलब फोटोन्स बढ़ गई। तो intensity के बढ़ने से क्या बढ़ता है? फोटोन्स बढ़ते हैं, और फोटोन के बढ़ने से क्या बढ़ रहे हैं? इलेक्ट्रॉन का एमिशन बढ़ रहा है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, इसके बगैर नेक्स्ट टॉपिक समझ में नहीं आएगा। तो ये तो, तो था law of photoelectric emission का first law, number of photo electron directly proportional to intensity of incident light. Now second law, second law है फॉर ए गिवन मेटल, किसी भी मेटल के लिए, जैसे हमने कोई भी एक मेटल ली है तो उस मेटल के लिए there exist a certain minimum frequency of incident radiation below which no emission of photoelectron takes place. Means जैसे हमने बताया था कि सीजियम के लिए वर्क फंक्शन कितना होता है 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जिस तरह इसका वर्क फंक्शन फिक्स है, work function means H nu naught की वैल्यू फिक्स है, तो इसका मतलब एच तो कांस्टेंट ही है, तो यहाँ से इसकी थ्रेशोल्ड frequency भी फिक्स है कि अगर हम जो frequency, जो रेडिएशन हम यहाँ पे फॉल करवा रहे जिनकी एनर्जी है ई और उसकी frequency कितनी है न्यू, अगर frequency की वैल्यू थ्रेशोल्ड frequency से कम है तो कोई भी इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा, नो एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा। तो अगर हम चाहते इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो, इस मेटल के अंदर से इलेक्ट्रॉन बाहर निकले, तो उसके लिए frequency greater than equal to होनी चाहिए थ्रेशोल्ड frequency के, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन एमिट होंगे। तो सेकंड लॉ यही बोलता है कि अगर हम मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन का एमिशन चाहते हैं तो उसके लिए जो इलेक्ट्रॉन फॉल हो रहा है उसकी frequency लेस देन होनी चाहिए, ग्रेटर देन होनी चाहिए, ग्रेटर देन या फिर इक्वल टू होनी चाहिए थ्रेशोल्ड frequency से। अगर बाई चांस जो रेडिएशन हम फॉल करवा रहे हैं उसकी frequency थ्रेशोल्ड frequency से कम है तो इसका मतलब वहाँ से कोई भी इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा। ये था इसका सेकेंड लॉ। अब हम देखते हैं थर्ड लॉ। थर्ड रूल है maximum kinetic energy of emitted photo electron. जो फोटो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी है वो डिपेंड करती है frequency ऑफ इंसिडेंट फोटोन के ऊपर। ये हमने मेटल यहाँ से जो एनर्जी फॉल हुई एच न्यू, उसके बाद इस एनर्जी ने यहाँ पे वर्क फंक्शन को ओवरकम करके इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दिया और वो इलेक्ट्रॉन वहाँ से मूव कर गया, तो उसमें आ गई काइनेटिक एनर्जी। अभी हमने थोड़ी देर पहले Einstein की photoelectric इक्वेशन पढ़ी थी, उसके अकॉर्डिंग ई किसके इक्वल था?
Work function plus kinetic energy. यहाँ से काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हमने देखा था, क्या आया था? न्यू माइनस न्यू नोट आया था। तो यहाँ से इसको हम एक्सप्लेन करते, इन्होंने बोला है कि जो काइनेटिक एनर्जी है एमिटेड फोटो इलेक्ट्रॉन की, वो किसके ऊपर डिपेंड करती है? Depend upon the frequency of incident photon. देखो काइनेटिक एनर्जी, अब ये तो फिक्स है, थ्रेशोल्ड frequency है, ये तो हर एक मेटल के लिए फिक्स होती है, तो इसका तो हम कुछ कर नहीं सकते, फिक्स है। फिर काइनेटिक एनर्जी कब बढ़ेगी? जब न्यू बढ़ेगा, जितनी ये frequency होगी उतनी इसकी काइनेटिक एनर्जी होगी। तो ये frequency किसकी frequency? जो रेडिएशन हम फॉल करवा रहे हैं, अगर उसकी एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ गई तो frequency बढ़ गई, तो वहाँ पे फिर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगी। अब इलेक्ट्रॉन ज्यादा एनर्जी से मूव करेगा। तो यहाँ पे ये पॉइंट याद रखने हैं कि काइनेटिक एनर्जी कब बढ़ती है इलेक्ट्रॉन की, जब हम frequency को बढ़ाते हैं। अगर हम intensity बढ़ा रहे हैं, intensity बढ़ाएँगे तो क्या बढ़ेगी, फोटोन बढ़े, और फोटोन से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का एमिशन बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन का एमिशन इंक्रीज होगा, बट उन इलेक्ट्रॉन की एनर्जी नहीं बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी नहीं बढ़ेगी। intensity के बढ़ने से सिर्फ फोटोन बढ़ती है और इलेक्ट्रॉन का एमिशन बढ़ता है, एनर्जी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर हम frequency बढ़ा रहे हैं, frequency बढ़ाएँगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। अब frequency के इंक्रीज करने से, frequency के इंक्रीज करने से काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होती है। इस टाइम पे इलेक्ट्रॉन के एमिशन पर कोई फर्क नहीं पड़ता, इलेक्ट्रॉन के एमिशन पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो ये दो पॉइंट, अगर ये दो पॉइंट समझ में आ गए तो Einstein का जो photoelectric effect है, जो हम नेक्स्ट टू, अ, लेक्चर में पढ़ेंगे, वो समझ में आ जाएगा। और अगर ये दोनों पॉइंट्स में कंफ्यूजन है तो हम नेक्स्ट लेक्चर को नहीं समझ सकते, तो इसलिए अच्छे से समझना है। intensity के बढ़ने से फोटोन बढ़ते हैं, फोटोन के बढ़ने से इलेक्ट्रॉन का एमिशन बढ़ता है और उनकी एनर्जी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एनर्जी कब बढ़ेगी? जब हम उनकी frequency बढ़ाएँगे। तो frequency के बढ़ने से इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, frequency के बढ़ने से इलेक्ट्रॉन के एमिशन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये था थर्ड लॉ। अब हम देखते हैं fourth law of photoelectric emission. Fourth law है the photoelectric emission is instantaneous process. Instantaneous process का मीनिंग क्या होता है कि जैसे ही मेटल के ऊपर, मेटल पर लाइट फॉल हुई, तो वहाँ से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इंस्टेंटली निकल जाएँगे, एकदम से इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, इंस्टेंट एमिशन होगा, एकदम से निकल जाएँगे। तो वहाँ पे टाइम कितना लगेगा, कितना टाइम लैग आएगा, कितने टाइम का डिले होगा, ten raise to the power minus nine second का। मीन्स एक सेकंड देखो कितनी होती है, एक सेकंड बहुत स्मॉल टाइम है। अगर एक सेकंड को हम दस से डिवाइड कर दे तो और भी स्मॉल हो गया, हंड्रेड से डिवाइड कर दे तो और भी स्मॉल हो गया, वन थाउजेंड से डिवाइड कर दे तो और भी स्मॉल हो गया। तो यहाँ पर तो हम कितने से डिवाइड करें, ten raise to the power nine से डिवाइड करें, तो इतने सेकंड में फोटोन इसके ऊपर फॉल होंगे और इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो जाएगा। इसलिए हम बोलते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन का एमिशन है वो क्या है, इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, कि एकदम से इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो जाता है। तो ये थे Einstein की photoelectric इक्वेशन और law of photoelectric emission, जिनको याद करना इंपॉर्टेंट है, वरना नेक्स्ट लेक्चर समझ में नहीं आएगा।